Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे गुजरात पोस्टल सर्कल में जो मेरिट स्पोर्ट्स पर्सन के लिए जो वैकेंसीज आउट हुई है, टोटल 266 वैकेंसीज है, डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट में रहेगी। इसके जो अप्लाई करने का मोड है ऑफलाइन है और इसकी जो लास्ट डेट है वो 25 नवंबर 2021 है। ये जो वैकेंसीज है ये अंडर sportsquota की और ग्रुप सी की वैकेंसी है। अब हम बात करेंगे कि कौन कौन सी पोस्ट के लिए इसमें मतलब वैकेंसीज है। फर्स्ट इसमें जो है वो postal assistant in post office और सेविंग बैंक कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन में, सर्कल ऑफिस में, रीजनल ऑफिस में है। सेकंड जो वैकेंसी है सॉर्टिंग असिस्टेंट की है इन रेलवे मेल सर्विस में है। जो थर्ड वैकेंसी है वो postman की है इन पोस्ट ऑफिस या mail guard in railway mail office में है। इसके अलावा जो फोर्थ वैकेंसी है वो मल्टीटास्किंग स्टाफ की है इन पोस्ट ऑफिस में या रेलवे मेल ऑफिस में रहेगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके पे स्केल के बारे में। इसमें जो postal assistant and sorting assistant का पे स्केल रहेगा वो लेवल फोर का रहेगा, यानी आपकी जो सैलरी है वो पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ के बीच रहेगी। Then जो सेकंड इसमें जो पोस्ट है वो postman और mail_gauard की है। इसमें जो आपका पे स्केल रहेगा वो लेवल थ्री का रहेगा, यानी आपकी जो सैलरी है वो इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ के बीच रहेगी। थर्ड इसमें जो आपका पे स्केल रहेगा यानी एमटीएस वालों का मल्टीटास्किंग स्टाफ का वो लेवल वन का रहेगा, यानी आपकी जो सैलरी है वो अठारह हज़ार से लेके छप्पन हज़ार नौ सौ के बीच रहेगी। अब हम इसके एज क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे, यानी आपकी जो एज में जो कैंडिडेट की एज होगी वो इसकी जो एप्लीकेशन की लास्ट डेट है यानी 25 नवंबर तक काउंट की जाएगी। फर्स्ट हम बात करेंगे postal assistant सॉर्टिंग असिस्टेंट की जो एज मांगी गई है वो 18 से 27 साल की, यानी जो मिनिमम एज है वो 18 साल है और जो मैक्सिमम है वो 27 साल है। इसके अलावा रिलैक्सेशन जो दी गई है ओबीसी वालों को तीन साल की दी गई है, एससी और एसटी वालों को जो है पाँच साल की दी गई है। बाकी जो रहेगी मतलब गवर्नमेंट सर्वेंट को रहेगी एज पर गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग। Then जो नेक्स्ट इन्होंने दे रखे है वो postman और mail_gauard की है, इनके लिए भी जो एज है अठारह से सत्ताईस साल है और जो रिलैक्सेशन रहेगी वही तीन साल की ओबीसी वालों को यानी अदर बैकवर्ड क्लास को जो नॉन क्रीमी लेयर से बिलोंग करते हैं, और जो पाँच साल की रिलैक्सेशन है वो एससी और एसटी वालों को है। थर्ड जो इसमें वैकेंसी दी हुई है एमटीएस की यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ की, इसमें जो आपकी एज लिमिट बताई गई है कैंडिडेट की वो अठारह से पच्चीस साल है, यानी कैंडिडेट की जो मिनिमम एज है वो एटीन ईयर्स होनी चाहिए और जो मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव ईयर्स तक होनी चाहिए। रिलैक्सेशन वही रहेगी जैसे कि रहती है ओबीसी वालों के लिए तीन साल की और जो एससी एसटी वालों के लिए उनके लिए पाँच साल की रहेगी और बाकी जो गवर्नमेंट सर्वेंट रहेंगे उनके एज पर गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग रहेगी। अब हम बात करेंगे कि कौन कौन से डिवीजन में कितनी कितनी वैकेंसी है। जैसे यहाँ पे इन्होंने डिवीजन के नेम दिए हुए हैं, यूनिट और ऑफिस के नेम दिए हुए हैं। आगे इन्होंने कैटेगरी वाइज पोस्ट वाइज दी हुई है, then total vacancy दी हुई है। फर्स्ट हम बात करेंगे अहमदाबाद सिटी में टोटल सेवनटीन वैकेंसी है, दो आपकी postal assistant and sorting assistant की है, नाइन आपकी postman और mail_gauard की है और जो सिक्स वैकेंसी है वो एमटीएस की है। Then next इन्होंने दे रखी है अहमदाबाद जीपीओ में, यहाँ पे टोटल आपकी फाइव वैकेंसी है, टू रहेगी आपकी एमटीएस में और जो थ्री वैकेंसी है वो आपकी postman और mail guard की है। Then third इन्होंने दे रखी है गांधीनगर की, इसमें टोटल आपकी फोर्टीन वैकेंसी है, सिक्स आपकी रहेगी postal assistant and sorting assistant की, फोर रहेगी आपकी postman और जो mail gauard की है। Then जो फोर आपकी रहेंगी वो एमटीएस की रहेंगी। Then इन्होंने नेक्स्ट दे दी मेहनाज की, वहाँ पे आपकी टोटल पांच वैकेंसी है, एक रहेंगी postal assistant and sorting assistant की, दो आपकी रहेगी postman एंड mail guard की, दो आपकी रहेगी एमटीएस की। Then next दे रखी है पठान की, यहाँ की आपकी टोटल एक ही वैकेंसी है, वो यहाँ postal assistant and sorting assistant की है। Then उन्होंने यहाँ पे कैटेगरी वाइज दे रखी है, आप यहाँ पे चेक करेंगे तो यहाँ पे टोटल इसके जो ट्वेंटी सेवन डिवीजन दे रखी है। यहाँ पे इन्होंने आगे दे रखी है कौन से पोस्ट में आपकी कितनी वैकेंसी है। Then यहाँ पे आगे टोटल दिए हुए हैं, तो आपको यहाँ पे डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ पे टोटल इनके ट्वेंटी सेवन डिवीजन है। यहाँ पे इन्होंने नोट दिया हुआ है कि जो चीफ मतलब पीएमजी गुजरात सर्कल अहमदाबाद है, उनके पास उनके पास राइट है कि वो अगर सिलेक्टेड कैंडिडेट को है किसी भी यूनिट में वो पोस्ट कर सकते हैं, वो उनके ऊपर डिपेंड रहेगा अगर वहाँ पे वैकेंसी रही कैटेगरी वाइज। Then next इन्होंने यहाँ पे प्रोबेशन और ट्रेनिंग दिया हुआ है। इनकी जो प्रवेश जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट किए जाएंगे, अपॉइंट किया जाएगा, उनका जो प्रोबेशन पीरियड रहेगा एज पर रूल्स के अकॉर्डिंग रहेगा और उनका जो ट्रेनिंग है वो भी सिलेक्टेड एज पर प्रिस्क्राइब्ड रहेगा। Then हम नेक्स्ट बात करेंगे एजुकेशनल एंड अदर क्वालिफिकेशन के बारे में। इसमें जो postal assistant and sorting assistant के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो प्लस टू होनी चाहिए, प्लस टू स्टैंडर्ड होनी चाहिए या उसके इक्विवेलेंट कोई भी स्टडी होनी चाहिए फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या आपके बोर्ड से होनी चाहिए। इसके अलावा लिखा है कि जो कैंडिडेट के पास एक एटलीस्ट सिक्सटी डेज का duration basic computer training certificate होना चाहिए, जो एक रिकॉग्नाइज्ड कंप्यूटर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से हो, उनके अपॉइंटमेंट लेटर इशू होने से पहले जो कंप्यूटर जो आपका ट्रेनिंग सर्टिफिकेट होगा वो या तो किसी सेंट्रल गवर्नमेंट से होना चाहिए, स्टेट गवर्नमेंट से या यूनिवर्सिटी से या किसी बोर्ड से होना चाहिए। इसके अलावा लिखा है कि the requirement, इसके अलावा जो इसकी रिलैक्सेशन रहेगी आपको जो यहाँ पे कंप्यूटर का हुआ है, अगर आपने जो कंप्यूटर आपका एज अ सब्जेक्ट था टेंथ में था या प्लस टू में था या उससे हाई स्टडी में था तो आपको इसका कोई भी सर्टिफिकेट देने की जरूरत नहीं है। Then next में दिया हुआ है postman और mail gauard के लिए, इसमें जो आपकी मिनिमम है ट्वेल्थ पास होना चाहिए किसी भी मतलब फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से। इसके अलावा लिखा है कि कैंडिडेट को है जो लोकल लैंग्वेज की नॉलेज होनी चाहिए, जो यहाँ पे लोकल लैंग्वेज दी गई है वो गुजराती दी हुई है और जो इन्होंने गुजराती लैंग्वेज है वो अप टू टेंथ स्टैंडर्ड तक मतलब पढ़ी होनी चाहिए। इसके अलावा इन्होंने वही लिखा है जो कैंडिडेट के पास है सिक्सटी डेज का ड्यूरेशन का बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए उनके अपॉइंटमेंट होने से पहले जब भी उनका अपॉइंटमेंट लेटर इश्यू होगा। और इसके अलावा ये जो आपका है ये स्टेट गवर्नमेंट से या सेंट्रल गवर्नमेंट से या किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या बोर्ड से होना चाहिए। और जो इसकी कंप्यूटर सर्टिफिकेट की रिलैक्सेशन दी जाएगी अगर उसने computer as a subject matric में, प्लस टू में या उससे हायर स्टडी में किया है। और इसके अलावा लिखा है, इसी के लिए इन्होंने लिखा है जो postman की postman की पोस्ट है, कंप्यूटर जो कैंडिडेट होगा उसके पास एक वैलिड लाइसेंस होना चाहिए लाइट टू व्हीलर का या फिर लाइट मोटर व्हीकल का। This is applicable, ये जो एप्लीकेबल होगा सिर्फ जो postman के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ये कंडीशन सिर्फ उनके लिए है। बाकी स्पोर्ट्स क्वालिफिकेशन के बारे में हम बाद में ही बात करेंगे।
Then उन्होंने जो नेक्स्ट दिया हुआ है मल्टीटास्किंग स्टाफ का है, इन्होंने लिखा है कि उन्होंने जो मिनिमम उसमें क्वालिफिकेशन मांगी है वो टेंथ पास होनी चाहिए। इसके अलावा जो कैंडिडेट को है वहाँ की लोकल लैंग्वेज की नॉलेज होनी चाहिए। लोकल लैंग्वेज यहाँ पे वही है आपकी गुजराती रहेगी और अप टू टेंथ स्टैंडर्ड तक वो पढ़ी होनी चाहिए। इसके अलावा स्पोर्ट्स क्वालिफिकेशन रहेगी एज पर जैसे हमने बताई है। Then इस नीचे इन्होंने दिया हुआ है जो आपका स्पोर्ट्स एलिजिबिलिटी दी हुई है जो आपकी पोस्ट के लिए रहेगी। इन्होंने यहाँ पे दी हुई है किस किस को मतलब यहाँ पे कैंडिडेट है जो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आपने अपनी स्टेट या कंट्री को नेशनल और इंटरनेशनल कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया, अगर अपने यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट किया हुआ है इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट में जो कंडक्ट किए गए थे by inter university sports board के द्वारा। इसके अलावा अगर आपने स्पोर्ट्स पर्सन ने अपने स्टेट स्कूल टीम को रिप्रेजेंट किया हुआ है इन द नेशनल स्पोर्ट्स या गेम्स में जो इसकी मतलब एंड में शो हुए हैं बाय जो कंडक्ट किए गए by the All India School Federation के द्वारा। इसके अलावा अगर स्पोर्ट्समैन को अचीवमेंट दी गई है, अवार्ड दिए गए, नेशनल अवार्ड दिए गए in physical efficiency under physical national physical efficiency drive के तहत, तो वो इन चार में है वो रिप्रेजेंट कर सक, अगर वो उन्होंने इन चारों कंडीशन में से किसी भी एक को किया हुआ है तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। Then इसके नीचे यहाँ पे लिस्ट दी गई है आपके स्पोर्ट्स की कौन कौन सी हैं, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे टोटल सिक्सटी फोर सिक्सटी फोर है, तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आपने इन्हीं स्पोर्ट्स में मतलब किया होना चाहिए, आपका जो गेम वगैरह हो इन्हीं में किया हो। इसके अलावा यहाँ पे नीचे अथॉरिटी की दी हुई है list of authority competent to award certificate, और जो भी इसके लिए एलिजिबल स्पोर्ट्स पर्सन के लिए दिए हुए हैं कि यहाँ पे कौन सा आपका जो कंपटीशन है किसके द्वारा यहाँ पे अटैच हुआ जाना चाहिए, जो आपका यहाँ पे अथॉरिटी अवार्डिंग सर्टिफिकेट है, और इसके लिए आपको कौन सा फॉर्म भरना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे दिया इंटरनेशनल कंपटीशन के लिए जो उसमें अथॉरिटी है वो secretary of national federation of game concerned है, आपको फर्स्ट फॉर्म भरना है। अगर आपने फिजिकल एफिशिएंसी ड्राइव के लिए तो सेक्रेटरी और या other officer in overall charge of physical efficiency in the ministry of education and social welfare government of India, तो आपको फिफ्थ फॉर्म भरना है। और जो इसके फॉर्म वगैरह की स्पेसिमेन है वो आपको जो इसके परफॉर्म है उसके एंड में मिल जाएगी, एनक्शर टू में मिल जाएगी। और इसके अलावा इसके जो इन्होंने कैंडिडेट के सिलेक्शन ऑफ मेथड लिखा है कि इनका जो सिलेक्शन है वो किस पे होगा। इन्होंने लिखा है कि जो कैंडिडेट की सिलेक्शन है वो एजुकेशनल उनकी जो मेजरली रहेगी वो स्पोर्ट्स क्वालिफिकेशन पे डिपेंड करती है। और इसके बाद जैसे उनका होगा तो उनके मतलब उसके आधार पे उनकी जो एक मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, then उनकी जो सक्सेसफुल जो भी उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी उसके आधार पर रहेगी। Then next इसके अलावा इन्होंने दिया कि जो इनमें मतलब इनकी जो सिलेक्शन होगी उसमें फर्स्ट प्रेफरेंस किसे दी जाएगी, वही इन्होंने दिया फर्स्ट प्रेफरेंस दी जाएगी अगर उसने अपनी कंट्री को इंटरनेशनल कंपटीशन में मतलब पार्ट रिप्रेजेंट किया हुआ है। Then second दी जाएगी, जो नेक्स्ट प्रेफरेंस है वो दी जाएगी अगर उसने स्टेट या अपनी स्टेट को सीनियर या जूनियर लेवल नेशनल चैंपियनशिप में किया हुआ रिप्रेजेंट है उसमें then next दी जाएगी। और उसमें जो है उन्होंने थर्ड दी जाएगी अगर उसने अपनी यूनिवर्सिटी को इंटरनेशनल इंटर यूनिवर्सिटी कंपटीशन में रिप्रेजेंट किया हुआ है और वहाँ पे उन्होंने अवॉर्डेड भी किया हुआ है। बाय the उन्होंने थर्ड पोजीशन तक उन्हें कोई मेडल मिले या उन्हें थर्ड पोजीशन तक कोई पोजीशन सिक्योर की है। Then fourth preference इन्होंने देखा कि अगर उसने अपनी स्कूल को रिप्रेजेंट किया हुआ है, स्टेट स्कूल को नेशनल स्पोर्ट्स या गेम्स में फॉर स्कूल में, और उसमें कोई उन्होंने पोजीशन सिक्योर की हुई है अप टू थर्ड तक। Then fifth इन्होंने दे रखी है जो उसमें अगर उन्हें कोई नेशनल नेशनल अवार्ड मिला हुआ है इन फिजिकल एफिशिएंसी में। इसके अलावा सिक्स दे रखी है जो ऊपर उन्होंने बताई है स्टेट या उसमें अगर उन्होंने सिर्फ पार्टिसिपेट भी किया हुआ है तो भी वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। Then आगे इन्होंने दिया कि अगर कैंडिडेट के बीच टाई होता है तो किसको प्रेफरेंस दी जाएगी, ओनली जिसने मतलब हायर पोजीशन की होगी उसे प्रेफरेंस दी जाएगी। Then इन्होंने वो दिया हुआ है आपको यहाँ पे डिटेल में मिल जाएगी। इसके अलावा इन्होंने आपके जो फॉर्म के डिस्क्वालिफिकेशन होने के यहाँ पे रीजन दिए हुए है। अगर लिखे कि अगर आप किसी मतलब कॉन्ट्रैक्ट मैरिज में है तो भी आपको जो है डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अगर आपने जो अपनी इन्फॉर्मेशन कहीं पे उन्हें पता लगता है कि गलत भरी है, इनकरेक्ट है, तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर आपने अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो गलत एड्रेस पे भेजा है या फिर आफ्टर ड्यू डेट भेजा तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा बिना किसी आपको इंटीमेशन के। न लिखे कि आपने अगर अपना ड्यूली एप्लीकेशन है वो सिर्फ स्पीड पोस्ट के थ्रू भरना है, अगर आप किसी अदर मोड से भेज रहे हैं या बाय हैंड भेजे तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। लिखे कि जो एक कैंडिडेट है वो अगर एक से ज़्यादा एप्लीकेशन स्पोर्ट्स या उसके लिए अप्लाई करते हैं तो भी उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा सीधा सीधा, क्योंकि इन्होंने लिखा है कि कैंडिडेट एक को सिर्फ एक ही आपको एक कैंडिडेट सिर्फ एक ही स्पोर्ट्स के लिए, एक ही पोस्ट के लिए और एक ही डिसिप्लिन के लिए अप्लाई कर सकता है। अगर वो एक से ज़्यादा के लिए करता है तो उसका फॉर्म रिजेक्ट है, और अगर वो एक से ज़्यादा गेम के लिए कर रहा है अगर तो भी उसका फॉर्म रिजेक्ट है। अगर उसके लिए ऐसे अप्लाई करना तो उसे सेपरेटली उसके लिए फॉर्म भरना पड़ेगा। Then लिखे कि अगर आपने जो इसमें नेम आपका मेंशन होगा आपके मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट में, अगर उसमें कोई चेंज है तो उसके लिए आपको कोई अलग से एफिडेविट देना होगा। यहाँ पे स्पेशली उन्होंने मेंशन किया हुआ है। और आपका जो कोई इसमें कॉरेस्पॉन्डेंस ईमेल आप अगर चेंज करना चाहते हैं तो वो भी चेंज नहीं होगी। आपको जो इसका अंडरटेकिंग होगा वो भी इसमें मतलब चेक करना होगा कि हाँ अगर आप उससे एग्री करते हैं तो आपको उसे साइन कर देना होगा। Then next उन्होंने कुछ स्पेशल इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं एप्लीकेंट के लिए। आपको अपना जब भी एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है उससे पहले जो भी उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा उसे अच्छे से रीड कर लेना है कि आप उसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं नहीं करते हैं, आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। Then next लिखे कि आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं भेजने हैं, उनकी सिर्फ जो भी आपको सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी ही सेंड करनी है और उसमें जो आपको सेंड करनी है डॉक्यूमेंट की मार्कशीट की वो आपको लास्ट डेट से पहले सेंड कर देनी है और आपको अननेसेसरी उसमें डॉक्यूमेंट सेंड नहीं करने हैं। Then इन लिखा है कि आपको जिसका एप्लीकेशन फॉर्म है इसकी Official website पे मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप सीधा डाउनलोड कर सकते हैं। Then लिखे कि आपको अगर किसी कैटेगरी से रिलेटेड आप भर रहे हैं तो आपको उसका सर्टिफिकेट अटैच करना होगा अगर आपको एज बेनिफिट लेना चाहते हैं। Then next दिया हुआ है कि वंस अपॉइंटेड रिक्वेस्ट फॉर, अगर आप एक बार अपॉइंट हो गए तो ट्रांसफर है वो एज पर एग्जिस्टिंग रूल्स होगा। और वही दिया हुआ है कि कैंडिडेट ने अगर अपना नेम वगैरह चेंज किया तो उसके लिए उसे सर्टिफिकेट अटैच करना होगा। Then इसकी एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बात करेंगे। इसमें जो कैंडिडेट को एप्लीकेशन फ़ी चार्जेस रहेगा वो हंड्रेड रुपीज़ रहेगा और वो थ्रू उसे ई पेमेंट यानी यूजिंग चलान फॉर्म की रहेगी, जो इसके फेवर में होगी C P M G Gujarat circle. यहाँ पे नेशनल ई बिलर आईडी दे रखी है, नंबर दे रखे है सेवन जीरो वन फोर जीरो। कहीं भी कंप्यूटराइज पोस्ट ऑफिस में रहेगी। तो लास्ट डेट रहेगी आपकी जो फीस आपको डिपॉजिट करने की है वो पच्चीस ग्यारह है। देन लिखे कि अगर आपने एक बार फीस पे कर दी है तो वो दोबारा आप उससे मतलब रिफंडेबल नहीं रहेगी। और यहाँ पे इन्होंने कंसेशन दिया कौन कौन से मतलब कैंडिडेट को फीस पे नहीं करनी है। अगर वुमेन को पे नहीं करनी है, एससी और एसटी कैंडिडेट को नहीं करनी है, जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है उन्हें भी कोई ऐसी एप्लीकेशन फीस पे नहीं करनी है। देन इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने आपका सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन लिखा हुआ है कि आपने अपना जब भी एप्लीकेशन फॉर्म भर के मतलब सेंड करना है तो उसके एनवलप के ऊपर ये लिखा होना चाहिए application for the post of, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं in Gujarat circle under sports quota for कौन सा स्पोर्ट्स है आपका, वो आपने यहाँ पे, और वो इन सबको कैपिटल एंड बोल्ड लेटर में लिखना है जैसे यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। वो आपको या तो रजिस्टर्ड पोस्ट करना है या फिर स्पीड पोस्ट करना है। और यहाँ पे इसका एड्रेस दिया हुआ आपको यहाँ मेंशन भी हो रहा होगा, the assistant director recruitment office of chief post master general Gujarat circle Ahmedabad. यहाँ पिन कोड दिया three eight zero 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 one. Last date दे रखी है आपकी पच्चीस ग्यारह है, पा, जो पाँच बजे से पहले पहले आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म है वो सेंड कर देना है। अगर इसके बाद आता है तो इसके लिए कोई कैंडिडेट जो है अथॉरिटी जिम्मेवार नहीं होगी। इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने डॉक्यूमेंट की लिस्ट दे रखी है जो आपको इसके साथ सेंड करने हैं, वो सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए। फर्स्ट आपका रहेगा जो भी आपने मतलब इसमें आपका एप्लीकेशन फॉर्म है विद अंडरटेकिंग फॉर्म के साथ रहेगा। देन नेक्स्ट आपकी रहेगी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आपका सर्टिफिकेट मार्क्स जो भी है उसके एसएससी के या जो एसएससी या एचएससी या प्लस टू के। देन नेक्स्ट आपका रहेगा कंप्यूटर सर्टिफिकेट। नेक्स्ट आपका रहेगा अगर आपने कैटेगरी के लिए भरा है तो आपका ओबीसी एससी एसटी जो भी रहेगा। नेक्स्ट आपका रहेगा दो आपको फोटो साइज उसमें करनी है, पासपोर्ट साइज फोटो सेंड करनी है जिसका जो साइज है फाइव सेंटीमीटर सेवन सेंटीमीटर होना चाहिए। एक आपको पेस्ट करनी है और जो सेकंड है वो इसके साथ पिनअप करनी है। उसकी जो रिवर्स साइड है आपका नेम और आपका एड्रेस लिखा होना चाहिए। इसके साथ आपकी एक फ़ी पेमेंट रिसिप्ट भी रहेगी। अगर कैंडिडेट ने अपना नेम चेंज किया है तो उसका जो एफिडेविट भी रहेगा जो एक गेजेटेड नॉट गेजेटेड ऑफिसर के द्वारा होगा। देन इसके अलावा आपका जो डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ भी रहेगा अगर आपने उसमें सेंड किया है तो ये टोटल आपका जो है डॉक्यूमेंट है आपको जो इसके साथ सेंड करने हैं। यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी Official website पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and share. Update रहने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।